Snakes Snakes मतलब सांप। दिखने में बहुत ख़तरनाक लगते हैं। बचपन से ही कहीं ना कहीं हम सभी को सांपों से बहुत ज़्यादा डर लगता है। और कुछ रिलीजन्स में तो इनकी पूजा भी की जाती है, जैसे नागराज के बारे में आपने सुना होगा, नाग पंचमी जैसे त्यौहार भी मनाए जाते हैं। तो गाइस एक और बार आपका स्वागत है मिस्टर Math चैनल में और मैं आपके सामने एक साइंस की एक अनोखी वीडियो लेकर आई हूँ, जिसमें हम सीखेंगे Snakes के बारे में कि कौन से Snakes जहरीले होते हैं और कौन से नहीं होते। आप कैसे पहचान सकते हो कि अगर स्नेक बाइट किसी को हुआ है तो वो कोई पॉइजनस snake है या कोई नॉन पॉइजनस snake है। तो आज हम सीखेंगे Snakes के बारे में। कहने को ये बहुत बड़ा दुश्मन लगता है लोगों को कि इससे बहुत ज़्यादा बड़ा खतरा है, बट कहीं ना कहीं एक ये मोस्ट इनोसेंट एनिमल है, अपने से मतलब रखता है। अगर आप इसको पोक करोगे तो अपने बचाव में अटैक तो करेगा ही। तो सिंपल सी बात है, आप अपने काम करो, वो अपना काम करेगा, ना आप उसे परेशान करो ना वो आपको परेशान करेगा। और जैसा कि मैंने अभी बताया कि कुछ धर्मों में तो इसकी पूजा भी की जाती है। अगर हम हिंदू धर्म की बात करें तो हम नाग पंचमी मनाते हैं, दूध वूध चढ़ाते हैं। शिव जी जो हमारे लिटरली कितने ग्रेटेस्ट गॉड हैं, उनके गले में भी एक नाग है। तो इसके बारे में जानना और ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो एक्चुअली अगर स्नेक के बारे में आप देखा जाए तो अगर कोई जहरीला सांप है तो उसके जो फैंग्स होंगे, फैंग्स मतलब ये जो दांत हैं, फैंग्स ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे, दांत भी होंगे इसके, फैंग्स भी होंगे, जीभ भी काफ़ी लंबी होगी, फॉग्ड टंग होगी, फॉग टंग मतलब आगे से दो टंग्स ऐसी निकली हुई होंगी, आंखें भी होंगी, हेड भी होगा और एक ग्रीन कलर की मुंह के पास लाइनिंग होगी जो कि पॉइजनस, पॉइजन होने का शो करती है। लंबी नेक होगी, बॉडी पे स्केल्स होंगे और नॉस्ट्रल्स भी प्रेजेंट होंगे। तो ये कुछ मॉर्फोलॉजी थी जो हम देख के पता कर सकते हैं। बाकी आइए कुछ और इन्फॉर्मेशन भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में Snakes की 200 स्पीशीज़ हैं, जिसमें से सिर्फ 52 ही पॉइजनस Snakes माने जाते हैं। अगर आपने छोटी क्लासेस में एन सी ई आर टीज़ पढ़ी हो तो आपको पता होगा ये जो मेनली 52 स्पीशीज़ जो हैं इसमें से 70 टू 80 परसेंट जो है वो आपके यही चार Snakes आते हैं, saw scaled viper, Russell's viper, common krait या इंडियन कोबरा। और अगर आपको याद हो तो हमारे हिंदू धर्म में ऐसे कुछ प्रोफेशंस भी थे जो स्नेक से इंस्पायर्ड थे, जिनको हम कालबेलियाज बोलते थे, जिनको बुलाया जाता था अगर स्नेक से रिलेटेड कोई आपको स्नेक बाइट हो गया, किसी सांप ने आके काट लिया। मूवीज़ वगैरह में भी आपने देखा होगा जो धुन बजाते रहते हैं सांप कंट्रोल करने के लिए। ऑल दो Snakes के पास ईयर्स नहीं होते बट फिर भी वो धुन पे नाचते हैं।
तो एक और बहुत बड़ा प्रोफेशन था ये कालबेलियास का और लिटरली ये एक ऐसी स्टडी मानी जाती थी कि वो सिर्फ़ अपने बच्चों को ही सिखाते थे, आगे अपनी स्टडी को शेयर नहीं करते थे, क्योंकि उनको ये लगता था कि अगर जो भी ये बच्चा स्टडी सीख रहा है, उसको उसके लिए रिस्पेक्टफुल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वो इस प्रोफेशन की रिस्पेक्ट नहीं करेगा तो फ़ायदा नहीं है स्टडी का। बट धीरे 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 कालबेलियाज सेटल होने लग गए, गवर्नमेंट की नई स्कीम्स आने लगी तो आज तो कोई कालिया मिलता ही नहीं है हमारी दुनिया में, बहुत ही रेयर ही होते हैं। और ये भी कैसा कहा जाता है कि पहले के ज़माने में जो भी कालबेलियाज होते थे वो बहुत ही रिच होते थे, बट इतना रिच कल्चर अपना शो नहीं करते थे। कहते हैं कालबेलियाज अपना जो सोना है वो अपनी ज़मीनों में गाड़ जाते थे और अपने बच्चों को ही वो ज़मीन का पता बताते थे, like it's like a treasure hunt कि हमने कहीं सोना जाके गाड़ दिया है, तुम जाओ यहाँ पे तुम्हारा अपना फ्यूचर के लिए सोना मिल जाएगा। तो ऐसी बहुत सारी कालबेलियाज को लेके और भी कहानियाँ हैं। तो अभी हम Snakes की बात करें तो snakes से रिलेटेड प्रोफेशन पढ़ना भी ज़रूरी था। तो ये चार कॉमन सांप हैं जो कि बहुत ज़्यादा पॉइजनस होते हैं और इनसे आपको बच के रहना है। तो कॉमन क्रेट कुछ ऐसा दिखता है कि बॉडी पे ऐसे ब्लैक कलर की लाइंस होंगी। जो आपका वाइपर है, पिट वाइपर, वो भी ऐसा ही कुछ दिखता है, रसल वाइपर्स और कॉबरा। ठीक है, ये चार सांप है। कॉबरा के बारे में तो आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा, जिसको नागराज भी कहा जाता है। ठीक है, किंग कॉबरा। तो ये बहुत पॉइजनस सांप होते हैं, common krait, pit viper, Russell's viper और कॉबरा। सी snake होते हैं, कोरल snake भी होते हैं। कोरल snake काफ़ी कलरफुल होते हैं और सी snake जो आपको सीज में, समुद्र में मिलेंगे, और ये भी काफ़ी जहरीले होते हैं, तो इनसे भी आपको बच के रहना है। अब इसी बीच में मैं आपके साथ एक और इन्फॉर्मेशन शेयर करती हूँ। हमारा साइंस का एक क्लब है, साइंस बैच है सेवन्थ और एट्थ क्लास के बच्चों के लिए। जहाँ पे एग्जाम ओरिएंटेड स्टडी होती है, लाइव सेशंस लिए जाते हैं, डाउट्स क्लियर होते हैं और रिविजन्स के लिए रिकॉर्डेड सेशंस भी दिए जाते हैं। दस महीने का ये बैच है। टेस्ट सीरीज़ आपको मिलती है, यहाँ पे वीकली क्विजेज होते हैं, टेस्ट होते हैं, वन टू वन इंटरेक्शन होता है। और क्या चाहिए भाई, आ जाओ ज्वाइन कर लो, एडमिशन अभी भी ओपन है, टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हो। अब आ जाते हैं हम अपने किंग कॉबरा पर। ये आपको मोस्टली साउथ ईस्ट एशिया में मिलेगा। बहुत ही जहरीला सांप होता है और ये 18 फीट तक लंबा होता है, काफ़ी भारी होती है इसकी बॉडी। 5.6 टू 5.7 मीटर यानी कि 18.8 मीटर लंबा, 18.8 फीट लंबा होता है ये सांप। कॉबरा जो है इसका कॉमन नाम नहीं है, ये एक नागा जीनस फैमिली से बिलोंग नहीं करता, बट फिर भी इसको कॉबरा से ही डिस्क्राइब किया जाता है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये अपना पेट कैसे भरता है, ये दूसरे सांपों को खा के अपना पेट भरता है। और कभी-कभी कई मूड चेंज हुआ तो कभी-कभी छिपकली या रोडेंट्स को भी खा लेता है, बट मोस्टली ये दूसरे सांपों को खा के ही अपना पेट भरता है, इसलिए इसको ज़्यादा डेंजरस माना जाता है और इसकी काफ़ी लाइक फियरसम पर्सनैलिटी है।
दूसरा आता है ब्लैक मैम्बा। तो जो ब्लैक मैम्बा होता है ये भी काफ़ी जहरीले सांप होते हैं और एंडेमिक होते हैं। एंडेमिक वर्ड आप उन स्पीशीज़ के लिए यूज़ करते हैं जो कि एक पर्टिकुलर एरिया तक ही लिमिटेड है। जैसे कि ये सिर्फ सहारन अफ्रीका में ही पाए जाते हैं और आपको पूरे वर्ल्ड में कहीं नहीं मिलेंगे। एंडेमिक स्पीशीज़ मतलब जो सिर्फ एक पर्टिकुलर एरिया तक ही लिमिटेड है। इनकी ब्लैक कलर के होते हैं हल्के से और ये सबसे लंबे सांप कहा, कहा जाता है इनको, ठीक है। लॉन्गेस्ट स्पीशीज़ में से एक हैं, जहरीले हैं और ये भी दो मीटर से लेके पाँच मीटर तक लंबे होते हैं, यानी कि ये भी छः फीट से लेके चौदह पंद्रह फीट तक लंबे जाते हैं। फास्टेस्ट मूविंग स्नेक होते हैं। फास्टेस्ट क्यों? क्योंकि ये ग्यारह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलते हैं। तो it's just like a car, car की स्पीड से भागते हैं भाई ये। ग्यारह किलोमीटर पर आवर, ग्यारह किलोमीटर कार नहीं, साइकिल, साइकिल कह सकते हैं, साइकिल की स्पीड से भागते हैं, तेज़ ही है। कंपैरिजन अब किया जाए जो अभी हमने दो पढ़ा, किंग कॉबरा और ब्लैक मैम्बा, तो ऑब्वियसली लेंथ का तो फ़र्क है ही, किंग कॉबरा ज़्यादा लंबा है, तेरह फीट से पंद्रह फीट तक हो जाता है, यहाँ पे ये आठ से दस फीट तक एवरेज इसकी वो है। जो मैक्सिमम लेंथ है वो अट्ठारह पॉइंट आठ फीट है कॉबरा की और चौदह पॉइंट छः फीट है ब्लैक मैम्बा की। जहरीला होता है ज़्यादा वो किंग कॉबरा होता है। न्यूरोटॉक्सिन्स मतलब अगर काट लिया तो सीधा दिमाग पे अटैक करेगा और कार्डियोटॉक्सिन्स मतलब काट लिया तो सीधा दिल पे अटैक करेगा। ब्लैक मैम्बा भी कुछ ऐसा ही है, न्यूरोटॉक्सिन, कार्डियोटॉक्सिन्स एंड कैलिसिप्टिन, ठीक है, ये सारे होते हैं। आपको किंग कॉबरा कहाँ मिलेगा? ये आपको इंडिया, चाइना, इंडोनेशिया और कुछ ईस्ट एशिया में मिल जाएगा। और ब्लैक मैम्बा क्योंकि एक एंडेमिक स्पीशीज़ है तो सिर्फ अफ्रीका या साउथ अफ्रीका में ही मिलेगा। किंग कॉबरा जो है वो दूसरे सांपों को खाता है और जो ब्लैक मैम्बा है ये आपके normal rats, birds, lizards, insects जो मिल जाए सब खा लेता है। किंग कॉबरा अगर एक बार काटे तो कितना जहर रिलीज़ करता है? 200 से 500 मिलीग्राम रिलीज़ करता है। और ब्लैक मैम्बा अगर एक बार बाइट करे स्नेक बाइट के, वो रिलीज़ करता है 50 टू 120 मिलीग्राम अपना जहर। अब एक कॉमन डिफरेंस जो आता है पॉइजनस और नॉन पॉइजनस स्नेक में, तो पॉइजनस Snakes जो होते हैं उनका सेट सर थोड़ा, हेड थोड़ा छोटा होता है, बट नॉन पॉइजनस का हेड बड़ा होता है। पॉइजनस Snakes की बॉडी पे लार्ज बड़े बड़े स्केल्स होते हैं और नॉन पॉइजनस की बॉडी स्मॉल होती है और इतने स्केल्स नहीं प्रेजेंट होते हैं। जैसा कि अगर आपको मैं एग्जांपल दिखाऊं यहाँ पे, तो इनका हेड बहुत छोटा है बट बॉडी काफ़ी ज़्यादा, बॉडी पे काफ़ी सारे स्केल्स हैं। जैसा कि आपको इन पिक्चर्स में भी दिख रहा होगा कि स्केल्स काफ़ी सारे हैं, जो भी पॉइजनस Snakes होते हैं उनकी बॉडी पे स्केल्स आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगे, but as compare to non poisonous snakes उनकी बॉडी पे इतने ज़्यादा स्केल्स नहीं होते हैं। नॉक्टर्नल नहीं होते हैं <coughs> मतलब रात को आके नहीं काटेंगे, ठीक है, नॉन पॉइजनस Snakes. और जो पॉइजनस स्नेक होंगे वो अपने फैंग के मार्क्स स्पेशली विजिबल होंगे कि दो फैंग के मार्क्स बॉडी पे दिखेंगे काटने के बाद, बट नॉन पॉइजनस स्नेक में से कोई फैंग के मार्क्स नहीं दिखते हैं।
अब डायग्नोसिस क्या है कि आप कैसे पता लगा सकते हो कि स्नेक बाइट है, तो अगेन फैंग मार्क से क्लियरली पता चल जाता है, और जितना गहरा फैंग मार्क होगा उतना ज़्यादा जहरीला सांप होगा, जो कि आठ मिलीमीटर से चार सेंटीमीटर तक का डिस्टेंस के बीच में वो फैंग्स होंगे, ठीक है। स्पीशी अलग अलग स्पीशी पे अलग अलग फैंग मार्क होता है, तो मल्टीपल बाइट्स भी हो सकते हैं, तो उसी अकॉर्डिंग आप पहचान सकते हैं कि स्नेक था या नहीं था। अब नॉन पॉइजनस Snakes जो जहरीले नहीं होते हैं, ठीक है, मतलब जिनके काटने से आपको दर्द होगा लाइक डेथ नहीं होगी। इसके एग्जाम्पल्स आ जाते हैं कॉमन वॉर्म स्नेक, जो कि नॉर्मल वॉर्म्स खाते हैं, पूरे ऑल ओवर इंडिया में मिल जाएंगे, मोस्टली पहाड़ों पर मिलते हैं, हज़ार मीटर ऊंचाई पर, ठीक है। उसके बाद आते हैं पेरोरेट शील्ड टेल स्नेक, ठीक है, जो कि अगेन आपको वेस्टर्न घाट्स इंडिया में मिल जाएंगे, नीलगिरी हिल्स पर। पाइथन के बारे में आपने सुना होगा, common sand boa, red sand boa, तो ये भी वैसे ही इनकी टेल थोड़ी ब्लंट होती है, बॉडी पे स्केल्स कम होंगे, हेड बड़ा होगा, बॉडी स्मॉल या मॉडरेट साइज़ की होगी। Bronze black tree snake, vine snake, तो ये भी लार्ज से मीडियम साइज़ के ही होते हैं। जो वाइन स्नेक है ग्रीन कलर का, बिल्कुल ही आपको गंगा प्लेन में ज़्यादा मिलता है, ठीक है, छोटी छोटी झाड़ियों में आपको मिलेगा। और ब्रॉन्ज ब्लैक ट्री स्नेक भी आपको झाड़ियों में ही मिलेगा, थॉर्नी बुशेस के पास, ठीक है। तो अब आपको बेसिकली पता चल गया है कि नॉन पॉइजनस और पॉइजनस Snakes कैसे होते हैं। तो I hope आपको सुन के मज़ा आया हो और कुछ नया जानने को मिला हो। अब हमारा एक नया बैच है क्लास नाइन्थ का, ये मैथ्स और साइंस का कंबाइंड बैच है। यहाँ पे लाइव सेशंस होते हैं और रिवीजन के रिकॉर्डेड सेशंस भी मिलते हैं। फाउंडेशन बैच है ये, वीकली क्विजेज होते हैं, टेस्ट होते हैं, चैप्टर वाइज असाइनमेंट्स मिलते हैं, डेडिकेटेड नोट्स मिलते हैं, one to one doubt sessions होता है। तो दो घंटे का कंबाइंड बैच है ये। You are welcome to join. Thank you guys for watching.